सोचोगे, बाहर के शोरगुल को, हाँ वो खिड़की वाले शोरगुल को सुनते हुए तुम कुछ तो सोचोगे और फिधाखार के एक सवाल तुम मुझसे पूछोगे पूछोगे कि जिन्दगी जीने में काम आए वो वजा कैसी होनी चाहे जहां दिल को सुकून और आराम मिल जाए वो वजा कैसी होनी चाहे जहां तो मुझसे इस सवाल भी पूछ लोगे कि खाबों के दंगल में कहीं सपनों का पड़ाओं होगा क्या इस शहर के सिमेंट वाले जंगल में कहीं वो सपनों वाला गाओं होगा क्या जहां कुदरत खुद खुद बस जाने का जतन कर सके जहां घर से ओफिस लोटने का मन कर सके जहां खुशियां इतनी की किसी की नजर ना लगे जो शहर में तो हो पर शहर ना लगे जहां तुम्हारे आने की राह देखें पेड़ों की थंडी शाखाएं जहां खावों की तरह खूबसुरा जिन्दगी हम सभी जी पाएं जहां के हर जर्रे में चैनों सुकून हो आराम भी हो और ऐसे में कहीं बैठ जाने का मन करें तो उसका इंतिजाम भी हो जहां तुम्हें बस मुस्कुराने की आदत पड़ जाए जहां नंगे पैर भी चलो न तो तुम्हारी सेहत बन जाए जहां सच हो जाए बच्चों की तरह पागलों की तरह खेलने का हर खाब भी जहां ध्यान लगाने की जगा हो और हो एक छोटा सा तालाब भी जहां सांस लेकर लगे कि जैसे वादियों में आ गए हो आसपार्स नजर जाए तो लगे की पहाड़ियों में आ गए यादगार सा रह जाए गुजरे उस जगा हर पल ऐसा जो घर मकान न लगे लगे बिलकुल एक महल जैसा तुम कहोगे कि क्या क्या सच में होता है कहीं ऐसा ठीका ना तो मैं जो तुम्हें पता लिख कर दूँगा न तुम उस जगे पर जाना जिससे देखकर तुम भी जाहिर करोगे ऐस ऐसे ही जजबात और शायद मुझ से मिलके करोगे तुम भी ऐसे ही बात कि सच में अगर कोई जीने की वज़ा दे सके सच में अगर कोई जिन्दगी जीने की एक जगा दे सके इस जमाने में भला कौन ऐसा हो मैं फिर तुम्हारे सवाल का जवाब दूँगा घर कैसा हो व्योम जैसा हो